हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे, घर पे रह के अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। बच्चों आज हमारा दंगल का तीसरा दिन है। दो दंग दो दिन का दंगल, दो दंगल हमने बोला, दो दिन का दंगल हम लोग का कंप्लीट हुआ है, जिसमें मैंने आपको आठ वीडियोस प्रोवाइड कराए हैं। आशा करते हैं आप लोगों ने सभी के सभी वीडियोस को ज़रूर देखा होगा। बच्चों आज का वीडियो अपलोड होने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हुई क्योंकि नेटवर्क इशू था और वो वीडियो आज थोड़ा सा लॉन्ग भी था। आशा करते हैं उस वीडियो को आप लोगों ने देख लिया होगा, नहीं देखा होगा तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, उसको आप लोग देख लीजिएगा। आइए बच्चों, आज के इस वीडियो में हम आपको फिजिक्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराने वाले हैं जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। ध्यान रखिएगा सभी के सभी क्वेश्चंस को ध्यान देना बच्चों, सभी के सभी क्वेश्चन को आपको ध्यान से सुनना है। लास्ट के लास्ट के फाइव क्वेश्चंस आज मैं आपके लिए छोड़ूंगा, उसको आपको करके मुझे बताना है। वन बाय वन सभी लोग करेंगे लास्ट के फाइव क्वेश्चन, क्योंकि कई दिन से हम प्रकाश यूनिट के बारे में ही डिस्कस कर रहे हैं। तो मैं बोल रहा हूँ ना, लास्ट के फाइव क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क में देने वाला हूँ, टास्क में देने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को खूब लास्ट तक और ध्यान से सुनिएगा। बीच में आपको कुछ इंस्ट्रक्शन भी बताएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ बच्चों हम लोग बढ़ते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिख रहा है, कह रहा है बच्चों की उत्तल लेंस से, ध्यान दीजिएगा, कह रहा है बच्चों उत्तल लेंस से वास्तविक तथा समान आकार का प्रतिबिंब प्राप्त करने हेतु वस्तु को रखना होगा। लेंस के वक्रता केंद्र पर, लेंस के प्रथम मुख्य फोकस पर, लेंस से टू एफ दूरी पर, फोकस एवं लेंस के बीच। तो बच्चों यहाँ पर लेंस के टू एफ पर जब वस्तु रखी जाती है तो वहाँ पर टू एफ पर रखी हुई वस्तु का प्रतिबिंब टू एफ पर ही पीछे जा कर के बनता है और वो समान आकार का होता है, साथ ही साथ वास्तविक होता है बच्चों। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो होगा आपका वो क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है बातें? चलिए देखिएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इंग्लिश में क्वेश्चन को बोलते हैं, एक कन्वेक्स लेंस है, पूछा जा रहा है कि उस कन्वेक्स लेंस के सामने कहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट रखा जाए कि उसका जो इमेज हो वो रियल हो, साथ ही साथ सेम साइज़ का हो। तो यहाँ पर आंसर है टू एफ डिस्टेंस पे, ठीक है, टू एफ डिस्टेंस पे अगर उस ऑब्जेक्ट को रखा जाएगा बच्चों तो उसका इमेज जो होगा वो सेम साइज़ का बनेगा, साथ ही साथ कैसा होगा, रियल होगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बच्चों। सेकेंड क्वेश्चन हमारा क्या है, आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे, कह रहा है एक वस्तु, एक ऑब्जेक्ट है उत्तल लेंस के सामने, उत्तल लेंस माने बच्चों कन्वेक्स लेंस के सामने टू एफ दूरी पर, टू एफ डिस्टेंस पर रखी गई है, उसको वहां पर कह रहा है उसका प्रतिबिंब होगा, उसका इमेज कैसा बनेगा, कहाँ बनेगा।
अनंत पर, टू एफ पर, एफ पर और बच्चों कह रहा है थ्री एफ पर। तो दूसरे का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। पहला ही क्वेश्चन है, केवल घुमा करके पूछ लिया गया है, क्योंकि टू एफ पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब बच्चों कहाँ बनता है, टू एफ पर ही यहाँ पर आकर के बन जाता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा भाई, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बच्चों आपका करेक्ट हो जाएगा। बातें समझ में आ रही हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री होगा बच्चों। क्वेश्चन नंबर थ्री में कह रहा है दूर की वस्तु देखने के लिए किसका प्रयोग करते हैं। दूर जो डिस्टेंस पे, काफ़ी डिस्टेंस पे अगर कोई ऑब्जेक्ट रखा गया हो तो उसको देखने के लिए सरल सूक्ष्मदर्शी, इसका मतलब सिंपल माइक्रोस्कोप, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी मतलब कंपाउंड माइक्रोस्कोप, खगोलीय दूरदर्शी, ठीक है, जिसको मतलब आप कह सकते हैं जो जियोग्राफिकल वो होता है, दूरदृष्टि, जिसको क्या बोलते हैं भाई इंग्लिश में, दूर, जो दूर की वस्तुओं को देखने के लिए किया जाता है वो, या निम्न इनमें से कोई नहीं। तो जो दूर की वस्तु होंगी उनको दूरदर्शी से ही देखा जाएगा, सूक्ष्मदर्शी से देखने का कोई चांस ही नहीं है बच्चों। तो इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो होगा आपका वो क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी बच्चों यहाँ पर करेक्ट होगा। चलिए हम लोग बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो क्वेश्चन नंबर फोर है। काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन हम आपके लिए लेकर के आ रहे हैं और प्रीवियस ईयर से बच्चों सूक्ष्मदर्शी और दूरदर्शी की क्वेश्चंस आपके एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा पूछे जा रहे हैं, मानव नेत्र से पूछे जा रहे हैं। मानव नेत्र के भी काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन मैंने आपको प्रोवाइड करा रखा है, अगर नहीं देखे होंगे तो उन सबको आप लोग देख लीजिए। ठीक है, चलिए क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर बच्चों कह रहा है दूरदर्शी जो होता है, ठीक है, दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता बढ़ाई जा सकती है, उसकी मैग्नीफी मैग्नीफाइंग पावर जो होती है उसको कैसे हम लोग बढ़ा सकते हैं। अभिदृश्यक लेंस की फोकस दूरी घटाकर, अभिदृश्यक लेंस की फोकस दूरी बढ़ाकर, अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी बढ़ाकर, अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी घटाकर। तो यहाँ पर बच्चों ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। दूरदर्शी की जो आवर्धन क्षमता है बच्चों उसको बढ़ाने के लिए, दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता को बढ़ाने के लिए हम लोग किसका प्रयोग करते हैं, अभिदृश्यक लेंस की फोकस दूरी घटा करके। अभिदृश्यक लेंस की अगर फोकस दूरी को घटा दिया जाए तो दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता बढ़ जाती है। ध्यान रखिएगा, अभिदृश्यक लेंस की फोकस दूरी घटाने पर दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता क्या होती है बच्चों, बढ़ जाती है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव है। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी मतलब कंपाउंड माइक्रोस्कोप द्वारा बना अंतिम प्रतिबिंब प्रतिबिंब होगा। जो कंपाउंड माइक्रोस्कोप होता है उससे जो फाइनल इमेज बनता है, उससे जो फाइनल इमेज बनता है वो कैसा होता है, बड़ा आभासी एवं उल्टा माने बड़ा साइज का होगा, आभासी होगा, और उल्टा माने इन्वर्टेड होगा। कह रहे छोटा आभासी उल्टा, बड़ा वास्तविक एवं सीधा, छोटा वास्तविक एवं सीधा। तो ये सब चीज़ें तो याद रखने वाली हैं। संयुक्त सूक्ष्मदर्शी जो है बच्चों, कंपाउंड माइक्रोस्कोप जो है उससे जो प्रतिबिंब बनता है, जो इमेज बनता है वो बड़ा आभासी एवं उल्टा होता है, बड़ा होता है, आभासी होता है, मीन्स रियल नहीं होता है, और कैसा होता है, उल्टा हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बच्चों क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स है बच्चों, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स आप लोग देखिएगा, यहाँ पर क्या बोल रहा है, करे प्रकाश का तरंग सिद्धांत, प्रकाश का तरंग सिद्धांत किसके द्वारा, क्वेश्चन क्या करे, प्रकाश का तरंग सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? न्यूटन के द्वारा, हाइगेंस के द्वारा, प्लांक के द्वारा, फैराडे के द्वारा। तो अभी आपने, आपको याद होगा ये क्वेश्चन एक बार और आ चुका है, किसके द्वारा? हाइगेंस के द्वारा। प्रकाश का जो तरंग सिद्धांत है किसके द्वारा प्रतिपादित हुआ था बच्चों? हाइगेंस के द्वारा हुआ था। तो यहाँ पर जो हमारा ऑप्शन नंबर बी होगा बच्चों वो क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों, जो हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन होगा। करें प्रकाश एक प्रकार के विद्युत चुंबकीय तरंग है, यह सर्वप्रथम किसने बताया था? प्रकाश एक विद्युत चुंबकीय तरंग के रूप में चलता है, इसको बताने वाले सबसे पहले कौन थे, ऐसा इसमें पूछा जा रहा है। तो सबसे पहले जो बताए थे बच्चों, मैक्सवेल नाम के साइंटिस्ट ने इसके बारे में बताया था। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा यहाँ पर वो क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा, मैक्सवेल। ठीक है, प्रकाश एक चुंबकीय तरंग के रूप में चलता है, इसको सबसे पहले बताने वाले साइंटिस्ट का नाम कौन था, मैक्सवेल था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों हम लोग। क्वेश्चन नंबर एट हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन को समझने के लिए वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हो डियर स्टूडेंट्स, वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि काफ़ी मेहनत से आप लोगों के लिए सारे मटेरियल तैयार किए जा रहे हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है बच्चों, कह रहा है इनमें से कौन सी घटना प्रकाश और ध्वनि दोनों में घटित नहीं होती है। जहाँ नहीं होती है शब्द आता है वहाँ बहुत ध्यान से देखना होता है, जो दोनों में नहीं होती है। ठीक है, विवर्तन, ध्रुवण, परावर्तन और अपवर्तन, ऐसी कौन सी प्रोसेस जो दोनों में नहीं होती है बच्चों, वो होता है ध्रुवण। ध्रुवण की जो प्रोसेस होती है, पोलराइजेशन जिसको कहा जाता है, वो प्रोसेस जो होती है बच्चों प्रकाश और ध्वनि दोनों के लिए नहीं होती है, बाकी सारी प्रोसेस वहाँ पर हो जाती हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बच्चों क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एट का। ठीक है ना, चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं, अपना क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं बच्चों। कह रहा है प्रकाश के चिकने पृष्ठ से, प्रकाश के चिकने पृष्ठ से टकराकर वापस लौटने की घटना को कहते हैं। जब प्रकाश की जो लाइट होती है, लाइट की जो रे होती है, किसी प्लेन सरफेस से जाकर के टकराती हैं, टकरा करके उसी मीडियम में जब लौटी हैं तो इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है? आपको पता है बच्चों, इस प्रोसेस को हम रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट कहते हैं, हिंदी में प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन नंबर बी जो होगा बच्चों यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, प्रकाश का परावर्तन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जो हमारा क्वेश्चन नंबर टेन होगा बच्चों।
करें प्रकाश का वेग सर्वप्रथम किसने ज्ञात किया? प्रकाश का जो वेग होता है कितना होता है? Three into ten to the power eight metre per second या तीन लाख किलोमीटर पर होता है ना, तीन उसमें भी चेंज कर सकते हैं। Three into ten to the power eight metre per second प्रकाश की चाल होती है। करें इसको सबसे पहले किसने बताया था? तो सबसे पहले बताने वाले साइंटिस्ट का नाम बच्चों रोमन था। रोमन ने सबसे पहले ये बताया था कि प्रकाश की चाल कितनी होती है। ठीक है, ये ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बच्चों क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। पांच क्वेश्चन अभी मैं और आपको बताऊंगा, बाकी बचे हुए पांच क्वेश्चन आपको खुद से सॉल्व करने होंगे, इसको ध्यान रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर इलेवन बच्चों लिखा है प्रकाश का वेग अधिकतम किसमें होता है? प्रकाश का वेग अधिकतम किसमें होता है? जो लाइट है उसकी वेलोसिटी मैक्सिमम कहाँ होती है? हीरे में अर्थात डायमंड में, निर्वात में अर्थात वैक्यूम में, पानी में अर्थात वाटर में, कांच में मतलब ग्लास में। तो निर्वात में प्रकाश की चाल बच्चों सबसे अधिक होती है, ऐसा सबको पता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जो होगा आपका करेक्ट हो जाएगा। क्या करेक्ट हो जाएगा भाई? निर्वात में ना, प्रकाश की चाल जो है वो निर्वात में सर्वाधिक होती है, सबसे अधिक होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, चंद्रमा से पृथ्वी तक आने में प्रकाश को लगभग कितना समय लगता है? मून से अर्थ तक जो लाइट है उसको ट्रेवल करने में कितना टाइम लगता है, ऐसा पूछा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है आपका। इसमें जो होगा बच्चों ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट होगा, वन पॉइंट थ्री सेकेंड। सोच सकते हो कितना तेजी से आता है चंद्रमा से, चंद्रमा से कहाँ तक, पृथ्वी तक जो है प्रकाश पहुंचने में कितना लगता है? केवल एक दशमलव तीन सेकेंड लगता है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर सी जो होगा बच्चों यहाँ पर ये क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। ठीक है, एकदम बच्चों जान लगा देंगे, जाने नहीं देंगे। जो हम लोगों का मिशन चल रहा है वो फेल नहीं होना चाहिए, उत्साह बरकरार रखना है आप लोगों को। अच्छा, इस वीडियो के कमेंट्स में हम ये जानना चाहेंगे कि हमारे ऐसे कितने बच्चे हैं जिन्होंने फर्स्ट डे, सेकेंड डे और थर्ड डे आज है, अभी तक कोई भी वीडियो उन्होंने मिस नहीं किया है, हम ये जानना चाहेंगे, बताइएगा बच्चों। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं, सूर्य के प्रकाश को धरती की सतह तक पहुंचने में कितना समय लगता है? सूर्य से मतलब जो अर्थ सरफेस पे पहुंचता है कितना टाइम लगता है, ऐसा पूछा जा रहा है। तो एट पॉइंट वन एट से मिनट लगता है बच्चों, यहाँ पर एट पॉइंट वन एट मिनट में आकर के वो यहाँ पर पहुंच जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो होगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का बच्चों वो क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है। करें सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है?
जब सूर्य ग्रहण लगता है तो सूर्य का कौन सा भाग वहाँ दिखाई देता है और कौन सा नहीं दिखाई देता है? तो बच्चों सूर्य का किरीट भाग जो होता है, सूर्य का किरीट भाग जो होता है बच्चों वो दिखाई देता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जो होगा बच्चों वो आपका क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 14 का ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर क्या होगा, करेक्ट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 हमारा है, पूर्ण सूर्य ग्रहण कितने समय का होता है? जब पूरा सूर्य ग्रहण पूरे समय के लिए जब कंप्लीट लगता है तो कितने समय का लगता है, यह पूछा जा रहा है। 250 सेकेंड, 460 सेकेंड, 500 सेकेंड, 600 सेकेंड। तो 460 सेकेंड का वहाँ पर होता है बच्चों, इसलिए यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी जो होगा बच्चों वो करेक्ट हो जाएगा। कौन सा करेक्ट होगा? ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। बातें समझ में आ रही हैं? तो हमने आप लोगों से कहा था कि आज के इस वीडियो में हम आपको 15 क्वेश्चन बताएंगे, बाकी 5 क्वेश्चन आप लोगों को खुद से सॉल्व करना होगा, ऐसा हमने अभी आपके साथ डिस्कस किया है बच्चों। तो फिर चलिए उस चीज़ को हम लोग मेंटेन रखते हैं, ठीक है। और बाकी सारे क्वेश्चंस को हम यहाँ पर स्क्रीन पे आपको दिखाते हैं, जिसको आप लोगों को खुद से करने का प्रयास करना है और आशा करते हैं कि आप लोग बच्चों उसको ज़रूर से ज़रूर करेंगे और करके हमें बताएंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। क्वेश्चन नंबर 16 है बच्चों, चंद्र ग्रहण घटित होता है अमावस्या के दिन, ठीक है। चंद्र ग्रहण घटित होता है अमावस्या के दिन, पूर्णिमा के दिन, दोनों दिन, इनमें से कोई नहीं। आप बताएंगे, आप ऐसे लिखेंगे आंसर में 16 का ए बी सी क्या है वहाँ करेक्ट है बताना होगा। 17 क्वेश्चन है, किस गुणधर्म के कारण पानी से भरे बर्तन में डूबी हुई छड़ मुड़ी हुई प्रतीत होती है? परावर्तन, प्रकीर्णन, अपवर्तन, इनमें से तीनों सही हैं। तो आप चेक करिएगा और बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 18 होगा बच्चों, जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है, जब प्रकाश की किरण कहाँ से, विरल माने रेयर मीडियम से डेंसर मीडियम में जब जाती है तो क्या होता है? सीधी दिशा में चली जाती है, अभिलंब की ओर झुक जाती है, अभिलंब से दूर हट जाती है, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। आप बताएंगे इंद्रधनुष में कितने रंग दिखाई देते हैं? इंद्रधनुष में कितने रंग दिखाई देते हैं? 7, 10, 12 या 5, ठीक है, आप बताएंगे इसमें। फिर अगला क्वेश्चन है बच्चों, वायुमंडल में प्रकाश के विवर्तन का विसरण का कारण। वायुमंडल में प्रकाश का विसरण होता है तो क्यों होता है? कार्बन डाइऑक्साइड उसका कारण है, धूल के कण है, हीलियम है, जलवाष्प है, ठीक है। तो इस तरीके से सारे के सारे क्वेश्चन हमने आपके साथ शेयर कर दिए हैं। आज के इस वीडियो में जो 20 क्वेश्चन आपको मैंने कवर कराए हैं, सभी के सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। आप सभी के सभी बच्चों से हमारा पूरा का पूरा विश्वास है और भरोसा है कि इन सभी के सभी क्वेश्चन को वो लोग अच्छे से सीखे होंगे, समझे होंगे और जो पांच क्वेश्चन मैंने आप लोगों के लिए करने के लिए बोला है उसको आप लोग करके अभी तुरंत वीडियो देखने के बाद मुझे ज़रूर से ज़रूर बताएंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में जो मैंने आपको 20 क्वेश्चन प्रोवाइड कराए हैं ये आपको बहुत अच्छे लगे होंगे। कहीं ना कहीं नोट्स बना करके इसको नोट करते रहिए जिससे आपकी प्रिपरेशन अच्छी होती रहे। तो ठीक है बच्चों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं फिर से 3 बजे मैथ्स के एक नए लेक्चर के साथ। तब तक अपना उत्साह बरकरार रखिए। आज हमारे दंगल का तीसरा दिन चल रहा है और उत्साह भरा होना चाहिए, आनंदमय होना चाहिए और पूरा कॉन्फिडेंस बढ़ा रहना चाहिए। तो ठीक है बच्चों, शानदार रहिए, मस्त रहिए। मिलते हैं फिर से 3 बजे तक। तब तक अपना ख्याल रखिए।